Hello guys, welcome to Real Car Facts. तो कैसे हैं आप सब लोग? तो गाइस आज की जो वीडियो होने वाली है ना, ये बहुत ही ज़्यादा कंफ्यूजिंग टॉपिक है। आज हम बात कर रहे हैं आफ्टर मार्केट हमें काम करना चाहिए या नहीं करना चाहिए। तो वीडियो स्टार्ट करने से पहले जो लोग इस चैनल में नए हैं, please subscribe to my channel. इस चैनल में आपको ऐसी इन्फॉर्मेटिव वीडियोस मिलती रहती हैं। तो गाइस आज का जैसे हमने टॉपिक बताया, आज का टॉपिक है कि आफ्टर मार्केट्स काम हमें कराना चाहिए या नहीं कराना चाहिए। देखो गाइस, अभी कभी भी हम कोई सी भी कार लेंगे आफ्टर मार्केट्स तो हमें काम उसमें कराना ही पड़ेगा, रादर देन अगर उसका हम टॉप मॉडल ना लें। अगर हम उसका लोअर मॉडल्स ले रहे हैं तो हमें उसमें काम कराना ही पड़ेगा। तो आज का टॉपिक मैं यही बताने वाला हूँ कि हमें क्या काम कराना चाहिए और काम कैसे कराना चाहिए और इस गाड़ी में मैंने क्या-क्या काम करवाया है। तो स्टार्ट करते हैं गाइस। पहले मैं बताना चाहूँगा कि ये है एडवेंचर रिदम पैक मॉडल और इस गाड़ी को मैं लास्ट एट नाइन मंथ से ओन कर रहा हूँ। अब जैसे आप देखेंगे गाइस, इसमें मैंने क्या-क्या काम करवाया है। आप जैसे ये क्रोम फिनिश आप देख रहे हो, ये क्रोम फिनिश इसमें मैंने करवाई हुई है यहाँ पे, बट ये प्रॉपर क्रोम नहीं है। ये जो क्रोम है ये टेप आती है एक्चुअली। जो रियल आप बाहर से आफ्टर मार्केट क्रोम्स लेते हैं तो उसमें डर होता है कि यार वो टाइम के साथ उस वो क्रोम का कलर फेड हो जाता है या ये हो जाता है। ये जो क्रोम है ये एक क्रोम टेप है, तो आप इसको जितना भी यूज़ करेंगे इसका कलर फेड नहीं होगा कभी भी। तो जो सेकंड थिंग मैंने यहाँ इस कार में करवाई है वो है इसमें रैपिंग हुई हुई है। यस, इस कार में मैंने रैपिंग करवा रखी है। जैसे आप देख रहे हैं इसका ये एडवेंचर मॉडल था तो इसका रूफ ब्लैक नहीं आता है। तो इसमें हमने जो रैपिंग पेपर यूज़ किया है वो है एवरी डेनिसन का रैपिंग पेपर है। ये प्रॉपर रैपिंग पेपर है गाइज, ये विनाइल रैपिंग नहीं है, बिकॉज विनाइल रैपिंग से आपका कलर डैमेज हो सकता है इन फ्यूचर। तो इसमें हमने प्रॉपर रैपिंग पेपर का यूज़ किया हुआ है। तो जो थर्ड पार्ट जो हमने इस गाड़ी में चेंजेस किए हैं आफ्टर मार्केट वो है मैट्स। हमने इसमें सेवेंटी मैट्स यूज़ करे हैं और जो काफ़ी अच्छा लुक दे रहे हैं गाड़ी को। मैंने इस कार में फ्लोरिंग भी कराई हुई है, बट गाइज मैं आपको एडवाइस करूंगा कि अगर आप सेवेंटी मैट यूज़ कर रहे हैं तो आप फ्लोरिंग ना कराएं, बिकॉज ये आपको एक्स्ट्रा कॉस्ट ही करेगा, तो फ्लोरिंग की नीड नहीं है आपको। नेक्स्ट चीज़ जो इस गाड़ी में चेंज हुई है, इसमें कंपनी की तरफ से already two tweeters and four speakers आ रहे थे, तो मैंने इसमें दो एडिशनल ट्विटर इंस्टॉल कराए हैं, जिनकी वजह से गाड़ी में की जो म्यूज़िक क्वालिटी है वो और इन्हांस हो गई है। सो अब म्यूज़िक और अच्छा हो गया है। नेक्स्ट चेंज जो इस कार में मैंने किया है वो है इसके बल्ब्स। कंपनी की तरफ से इसमें हैलोजन बल्ब दिए जाते हैं, जिसकी विजिबिलिटी रात को बहुत कम हो जाता है, तो इसके लिए मैंने इसमें एलईडी बल्ब चेंज किए हैं एंड नाउ अब इसकी विजिबिलिटी रात के टाइम भी काफ़ी अच्छी हो गई है। तो आई थिंक ये मस्ट चेंज है आपकी कार। नेक्स्ट चेंज जो इसमें हुआ है, इसमें मैंने सीट कवर इंस्टॉल कराए हैं। ये बकेट सीट कवर है, ये कापा लेदर में है और लुक वाइज भी मेरे को डिसेंट लग रहे हैं। आप मुझे जरूर कमेंट सेक्शन में बताइए आपको ये लुक वाइज कैसे लग रहे हैं। अदरवाइज सीट कवर चेंज कराना मस्ट है यार आपके लिए, बिकॉज पहले फैब्रिक कवर्स कंपनीज में प्रोवाइड करती है जो इतने अच्छे नहीं लगते हैं। लास्ट चेंज जो इस कार में हुआ है, इसमें मैंने roof rails and rain visor install कराया है और कहीं ना कहीं ये इसकी लुक को थोड़ा और इन्हांस कर रहा है और आई थिंक ये आपको कराना चाहिए अगर आप एक बेस मॉडल और एक या अपर टू बेस मॉडल ले रहे हो तो। तो गाइस अब बात करते हैं AFTER MARKET MODIFICATION कराते समय आपको किन किन चीज़ों का ध्यान रखना चाहिए। गाइस पहले तो जब भी कभी आप कोई भी मॉडिफिकेशंस के लिए अपनी कार लेके जाए तो सारी मॉडिफिकेशंस आप अपनी आंखों के सामने ही करवाएं। आप जो भी पार्ट अपनी गाड़ी में इंस्टॉल कर रहे हैं ट्राई कीजिए कि वो एक ब्रांडेड पार्ट ही हो, बिकॉज ब्रांडेड पार्ट आपको थोड़ा सा तो महंगा पड़ेगा बट, uh, बाद में जो आने वाली प्रॉब्लम्स है ये आपको फेस नहीं करनी पड़ेगी अगर आप ब्रांडेड पार्ट यूज़ कर रहे हैं। आप शॉपकीपर्स की बात में मत आइए, बिकॉज शॉपकीपर्स आपको हो सकता है जो रिकमेंड पार्ट कर रहा हो वो हो सकता है कि लोकल हो और उसमें उसका मार्जिन ज़्यादा हो, इसलिए वो आपको वो पार्ट रिकमेंड कर रहा है, बट आप उसकी बात ना सुने और आप ब्रांडेड पार्ट ही अपनी गाड़ी में इंस्टॉल करवाएं। गाइज मैं आपको, अ, सजेस्ट करूंगा कि कोई भी इलेक्ट्रिकल वर्क अपनी गाड़ी में बाहर से ना कराया जाए, कोई भी वायरिंग रिलेटेड वर्क अपनी गाड़ी में बाहर से ना कराएं, बिकॉज ये लोग आपको प्रॉमिस तो करेंगे कि हम आपकी वायरिंग के साथ कोई भी टेम्परिंग नहीं करेंगे या वायर टेम्पर नहीं करेंगे, बट स्टिल फिर भी, अ, ऐसा देखा है कि बहुत बार, अ, वायर टेम्पर्ड हो जाती है जिससे आपकी वारंटी भी लैप्स हो सकती है। सो ट्राई कीजिए कि जो भी इलेक्ट्रिकल रिलेटेड वर्क हो वो ना कराएं, बिकॉज अननेसेसरी मॉडिफिकेशंस की भी गाड़ी में कोई रिक्वायरमेंट नहीं होती, वो अननेसेसरी मॉडिफिकेशंस आपको बाद में प्रॉब्लम ही क्रिएट करेंगी। सो ट्राई कीजिएगा ऐसी अननेसेसरी मॉडिफिकेशन से बचने के लिए। और फिर भी अगर आप कुछ ऐसा इलेक्ट्रिकल करवाना चाहते हैं तो वो अपने आंखों के सामने ही करवाएं, आ, किसी पे बिलीव मत करें कि वो जो चीज़ हो रही है वो जेन्युइन तरीके से ही कर रहे हैं। तो इन चीज़ों का स्पेशली ध्यान रखें आफ्टर मार्केट काम कराते समय। So guys, in my next video I will show you जो प्रॉब्लम्स मुझे फेस करनी पड़ी आफ्टर मार्केट काम कराने के बाद। एंड ये वीडियो बनाने का रीज़न ही यही था ताकि आप लोगों को भी वो प्रॉब्लम फेस ना करनी पड़े। सो गाइस, अगर आपको ये वीडियो पसंद आई है तो please like to this video and subscribe to my channel. हम ऐसे ही वीडियो आप लोगों के लिए बनाते रहेंगे। तब तक के लिए बाय।